तो आज हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं, कौन सा? Chemical coordination and integration, जो पुरानी एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर बाईस है और नई वाली का चेंज हो गया है, शायद चैप्टर नंबर अठारह है, है ना। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताओ कि इससे जस्ट पहले जो इमीडिएटली चैप्टर दिया हुआ है उसका नाम क्या है? न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन दिया हुआ है, और इस चैप्टर का नाम क्या दिया है? Chemical coordination and integration नाम दिया है। तो इसका मतलब ये दो चैप्टर एक साथ लगातार है एंड दोनों चैप्टर के नाम के अंदर वर्ड क्या आ रहा है? कोऑर्डिनेशन। तो क्या डिफरेंस हुआ? ये दो तरह के कोऑर्डिनेशन की नीड क्यों है? सोचिए, जब तक मैं चैप्टर का नाम लिख लेती हूँ। Chemical coordination and integration, बताइए। तो इससे पहले चैप्टर का नाम दिया हुआ है न्यूरल कोऑर्डिनेशन, यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं chemical coordination, और केमिकल का मतलब क्या हुआ? Hormones की बात हो रही है। तो कोऑर्डिनेशन दो तरह की नीड क्यों होती है? कॉमन सेंस की बात है कि बेटा आपकी बॉडी के अंदर जो सेल्स की संख्या टोटल कितनी है, नंबर ऑफ मिलियंस के अंदर है। क्या पॉसिबल हो सकता है कि हमारा जो ब्रेन है या जो न्यूरॉन्स है बॉडी की ईच एंड एवरी सेल तक न्यूरॉन लेके जाए और उनको जाके डायरेक्टली सिग्नल दे? ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता है। तो ब्रेन जो है वो डायरेक्टली ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ तीन लोगों को डायरेक्टली सिग्नल देता है, मतलब जहाँ पे डायरेक्टली वो साइनेप्स बनाता है, कनेक्शन बनाता है। एक न्यूरॉन न्यूरॉन के साथ साइनेप्स बनाता है, दूसरा न्यूरॉन डायरेक्टली मसल्स के साथ साइनेप्स बनाता है, और तीसरा वो ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल करता है किसको? डायरेक्टली ग्लैंड्स को। तो इन तीन सेल्स को छोड़ दीजिए, तो बाकी रिमेनिंग सेल्स के बारे में क्या ख्याल है आपका? तो बाकी रेस्ट ऑफ जो सेल्स है उनको कोऑर्डिनेट करने के लिए आपको किसकी नीड होगी? Hormones की नीड होगी, केमिकल्स की नीड होगी। That's why यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ते हैं, कोऑर्डिनेशन टू टाइप का होता है। तो कोऑर्डिनेशन कितने टाइप का हो गया? कोऑर्डिनेशन यहाँ पे हो जाएगा टू टाइप का, एक हो जाएगा यहाँ पे chemical coordination एंड एक हो जाएगा neural coordination. Neural coordination and the second one is chemical coordination. तो अभी मैंने बोला था कि न्यूरॉन जो है वो डायरेक्टली कितनी सेल्स को रेगुलेट कर सकता है? ये डायरेक्टली या तो न्यूरॉन न्यूरॉन्स को रेगुलेट कर सकते हैं, नर्व को, या फिर ये ज़्यादा से ज़्यादा मसल्स को सिग्नल दे सकता है, या फिर तीसरा ये सिग्नल दे सकता है किसको? ग्लैंड्स को। तो बाकी जो रिमेनिंग सेल्स होती है, rest of cells, rest of cells या remaining cells is regulated by रेगुलेटेड या फिर हम बोलेंगे coordinated by coordinated by hormones ठीक है? तो दोनों के कोऑर्डिनेशन में फिर फ़र्क क्या होगा? चलो, ये तो पहला डिफरेंस हो गया। दोनों के कोऑर्डिनेशन में और क्या डिफरेंस होगा? अगर आपको मुझे थप्पड़ मारना है तो मेरे हाथों की मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन होना चाहिए। तो एक बार बेटा ब्रेन ने सिग्नल अगर रिलीज़ कर दिया, हाथों के मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन हो गया और अगर तुमको थप्पड़ लग गया, उसके बाद में सिर्फ बेटा दुख हो सकता है कि मैंने तुमको क्यों मारा, पर मतलब बीच में उसको रोका नहीं जा सकता है। कहने का मतलब न्यूरल कोऑर्डिनेशन बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, जबकि हार्मोनल कोऑर्डिनेशन बहुत स्लो होता है। स्लो कैसे? जैसे आपने सुना होगा पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट करता है, पर अगर मान लो सपोज करो कल आपकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन अगर सिक्रेट हुआ तो आज आपकी हाइट अचानक से क्या सिक्स फीट हो गई? नहीं होगी ना। आपकी बॉडी में ग्रोथ होने में टाइम लगता है, नहीं लगता है? हाँ, तो हम लोग बोलेंगे कि ये प्रोसेस कैसा होता है? स्लो होता है। ये प्रोसेस क्या होता है? फास्ट होता है, विद इन मिली सेकेंड काम करता है, जबकि ये प्रोसेस कैसा होगा? स्लो होता है। जैसे थायरोक्सिन हार्मोन थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होता है और फिर उसकी बॉडी में सेल्स में जाके सिग्नल मिलता है, तो सिग्नल मिलने तक क्या होगा, उसमें टाइम मिलता है, है ना। तो दूसरा डिफरेंस हो जाएगा कि न्यूरल कोऑर्डिनेशन कैसे होते हैं, ये फास्ट होते हैं, जबकि chemical coordination कैसे होते हैं, ये स्लो होते हैं। ठीक है, पॉइंट नंबर थ्री कि न्यूरल कोऑर्डिनेशन को हम रेगुलेट नहीं कर सकते, बट chemical coordination को रेगुलेट किया जा सकता है। कैसे? अगर मुझे आपको थप्पड़ मारना है तो बेटा वो तो विद इन मिली सेकेंड काम होगा, क्या उसको रेगुलेशन अब इस इन बिटवीन किया जा सकता है क्या? नहीं किया जा सकता है। बट हार्मोन वाला रेगुलेशन पॉसिबल है। कैसे? अगर मुझे बॉडी में ग्रोथ नहीं करवाना है तो ग्रोथ हार्मोन के सिक्रेशन को रोक दो, ग्रोथ हार्मोन के सिक्रेशन को रोक दिया जाए तो कॉमन सेंस की बात है, बॉडी में ग्रोथ होगा भी नहीं, है ना। तो तीसरा डिफरेंस हो जाएगा can not be can not be regulated, but यहाँ पे Hormones के सिक्रेशन को रोक के हम क्या कर सकते हैं, रेगुलेशन पॉसिबल किया जा सकता है इसको, है ना। ना उसके बाद अब डिफाइन करते हैं Hormones को। तो Hormones को आप कैसे कैसे डिफाइन करेंगे बताइए? Hormones क्या होते हैं, क्या होते हैं Hormones? आपकी बॉडी में कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल जिसके पास कोई सिग्नल हो, जिसके पास मैसेज हो, उस मैसेंजर मॉलिक्यूल को या सिग्नलिंग मॉलिक्यूल को क्या बोलते हैं? Hormones बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी के क्लास में आपके पास कोई बहुत ही है ना इंपॉर्टेंट अगर इंफॉर्मेशन हो, अब वो इंफॉर्मेशन पॉजिटिव भी हो सकती है या फिर चुगली भी हो सकती है, तो फिलहाल उस टाइम के लिए वो पर्सन जो है वो क्या, किसका रोल प्ले कर रहा है? Hormones का रोल प्ले कर रहा है। तो मतलब पहली बात ये क्या होते हैं, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल या फिर हम बोल सकते हैं कि मैसेंजर मॉलिक्यूल होते हैं। अच्छा, क्या आप इनको डाइट के अंदर खाते हैं क्या? तो मतलब ये आपकी प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट की तरह ये आपका रेस्पिरेटरी सब्सटेंस में यूज होता है क्या? नहीं ना। तो ये आपका न्यूट्रिएंट हुआ कि नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंस हुए? नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंस हुए। अच्छा, आपने कभी ब्लड टेस्ट करवाया है? है? जब आप ब्लड टेस्ट करवाते हो उसमें आप, अ, थायरोक्सिन हार्मोन का अमाउंट कितना देखते होगे? उसके आगे कुछ यूनिट लिखी होती ना, कभी यूनिट नोटिस किया है? ए, माइक्रो, माइक्रोग्राम है ना, कभी कभी नैनोग्राम भी होता है पर कभी माइक्रोग्राम भी होता है। माइक्रोग्राम का मतलब ten to the power minus six हुआ, या फिर नैनो अगर ग्राम होगा तो ten to the power nine minus nine होगा। तो बताइए हार्मोन बहुत ज़्यादा स्मॉल क्वांटिटी में प्रोड्यूस होते हैं कि बहुत लार्ज क्वांटिटी के अंदर? बस हो गया इसका डेफिनेशन, है ना। तो हार्मोन को डिफाइन कैसे करेंगे कि हमारी बॉडी में ये बनने वाले सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स हो गए, या फिर आप इनको और क्या बोल सकते हो, मैसेंजर मॉलिक्यूल बोल सकते हो, और ये नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंस हो गए या मॉलिक्यूल हो गए, और plus produce in very small quantity, produce in very trace amount, trace amount. तो इस तरह से हम लोग बोलेंगे कि इस तरह के कोई भी केमिकल जिनकी ये तीनों प्रॉपर्टी जो पूरी करता है उन केमिकल्स को हम लोग नाम क्या देते हैं, Hormones नाम देते हैं। नाउ अब आपने कभी ग्लैंड्स के बारे में सुना है? कभी आपने टाइप्स ऑफ ग्लैंड्स पढ़ी होगी ना? मैं एक्टोक्राइन और एक्सोक्राइन के बारे में बात नहीं कर रही हूँ बिल्कुल भी। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ ग्लैंड्स, और वो भी based on target, based on target. अगर आप डक्ट के थ्रू पढ़ते हो तो वहाँ पे आप क्या पढ़ते हो, डक्टेड और डक्टलेस ग्लैंड, जिसको आप एंडोक्राइन एक्सोक्राइन बोलते हो, मैं वो नहीं बोल रही हूँ। यहाँ पे टाइप ऑफ ग्लैंड तीन तरह की होती है। एक होता है ऑटोक्राइन, एक हो जाएगा इसके अंदर पैराक्राइन, और एक हो जाएगा इसके अंदर कौन सा, एंडोक्राइन। तीन तरह की ग्लैंड होती है। अब इनका क्या मतलब होता है, ऑटो मतलब क्या होता है, सेल्फ। ऑटो मतलब क्या होता है, सेल्फ हो गया ना। मतलब आपके पास एक सेल है और उस सेल में से कोई एक हार्मोन रिलीज हुआ। ध्यान से देखना, क्या रिलीज किया इस सेल ने, हार्मोन। एंड you know ये हार्मोन जाके काम कहाँ कर रहा है, इस हार्मोन्स को रिसीव करने के लिए जो रिसेप्टर है वो रिसेप्टर कहाँ प्रेजेंट है, उसी सेम सेल के ऊपर प्रेजेंट है।
तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑटोक्राइन ग्लैंड बोलते हैं, जो अपनी सेम सेल सेल्फ के लिए अगर कोई हार्मोन रिलीज करता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑटोक्राइन बोलते हैं। ऐसा सेल ने क्यों किया? ये तो वो वाली बात होगी ना, सेल्फ मोटिवेशन वाली बात, कि हम अपने आप को मोटिवेट कर रहे हैं तो हम लोग ऑटोक्राइन हो जाते हैं। हैं? क्या ज़रूरत होती है? ना करो अपने आप को मोटिवेट बेटा। मोटिवेशन के बाद आपकी वर्क एफिशिएंसी बढ़ती कि नहीं बढ़ती है, है ना? तो एग्जैक्टली ये सेल हार्मोन रिलीज कर रहा है, बट ये हार्मोन उसी सेल को जाके का काम कर रहा है, तो इस सेल के अंदर मेटाबॉलिक रिएक्शन कंपेटिवली क्या होगी? बढ़ जाएगी। नहीं आया समझ में? आपने बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन में एक शब्द यूज़ किया होगा, कैस्केड, है ना? कैस्केड का मतलब होता है एक चेन, चेन के अंदर एक्टिवेशन। नहीं आया समझ में? देखो कैस्केड क्या होता है। मान लो मैंने आपसे कोई चुगली करी एक आदमी से, उस एक आदमी ने जाके वो बात तीन लोगों को बताई, ठीक है? फिर वो तीन लोगों ने वो बात आगे जाके दस लोगों को बताई, एंड वो दस दस लोगों ने बात आगे सौ लोगों को बताई, सौ लोगों ने आगे बात जाके पाँच हज़ार लोगों को बताई। तो एक आदमी ने अपना मैसेज कितने लोगों को पहुंचा दिया? पाँच हज़ार लोगों को पहुंचा दिया। बस इसी को हम क्या बोलते हैं? कैस्केड। तो चुगली करना अपने आप में क्या होता है? एक कैस्केड की तरह काम करता है। मतलब जहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा? सीरीज ऑफ एक्टिवेशन देखने को मिलेगा, राइट? तो ये सेल इसलिए करता है कैस्केड, है ना, ताकि इसमें एक हार्मोन का मॉलिक्यूल अगर रिलीज होगा तो बेटा वो आगे जाके बी के, जैसे मान लो कि ए का एक मॉलिक्यूल बी के दो मॉलिक्यूल को एक्टिवेट करता है। सुनना आप ध्यान से, ए का एक मॉलिक्यूल बी के अगर दो मॉलिक्यूल को एक्टिवेट करता है और बी का एक मॉलिक्यूल अगर सी के दस मॉलिक्यूल को एक्टिवेट करता है और सी का एक मॉलिक्यूल अगर डी के पचास मॉलिक्यूल को एक्टिवेट करता है, तो फाइनली बताइए ए का एक मॉलिक्यूल डी के कितने मॉलिक्यूल को एक्टिवेट किया? Biology है ना, थोड़ी टाइम लगेगा। मैंने बोला है कि इसका एक मॉलिक्यूल बी के दो मॉलिक्यूल को एक्टिवेट करता है। अब बी का एक मॉलिक्यूल दस सी को एक्टिवेट करता है, तो बी कितने आपके पास? दो है ना, तो फिर सी कितने हो जाएंगे? बीस हो जाएंगे। अब मैं बोल रही हूँ कि सी का एक मॉलिक्यूल डी के पचास मॉलिक्यूल को एक्टिवेट करता है, पर आपके पास सी के कितने मॉलिक्यूल है? दस है ना, तो आप दस मॉलिक्यूल कितने को एक्टिवेट करेंगे? तो पचास मल्टीप्लाई दस कर दो तो पाँच सौ हो गए ना। हाँ, तो इसको सबको मल्टीप्लाई कर दो कुल मिला के, दो मल्टीप्लाई दस मल्टीप्लाई पचास मल्टीप्लाई कितना हुआ? हजार हो गया, है ना। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, ए का एक मॉलिक्यूल जो है वो डी के कितने हजार मॉलिक्यूल को एक्टिवेट कर, कर रहा है। और अब अब सोचिए Hormones अगर यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहे हैं दस हजार, तो दस हजार मल्टीप्लाई हजार कीजिए, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कैस्केड बोलते हैं ना। ठीक है, हाँ एक करोड़ हो जाएगा। ठीक है, तो ये समझ आ गया ऑटोक्राइन, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑटोक्राइन। अब तक आपने Biology के अंदर कहीं ऑटोक्राइन का कोई एग्जाम्पल पढ़ा है? मैं हिंट देती हूँ, Human health and disease नहीं, बिल्कुल नहीं। हो सकता है जो 11th class के वीडियो देख रहे होंगे बच्चे, उन्होंने नहीं पढ़ा होगा। एक डिजीज़ है, कैंसर। तो कैंसर क्या करती है? अपने ओन ग्रोथ फैक्टर बनाती है और वो खुद के ही जाके क्या करता है, सेल डिवीजन को प्रमोट करता है। हाँ, तो इसमें जैसे एग्जाम्पल हम लोग लिख लेते हैं क्या, बस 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 वीडियो नहीं खराब करें। Growth factor produce by, produce by क्या हो जाएगा, कैंसरस सेल। तो कैंसरस सेल्स के लिए जो सिग्नल है बेटा वो खुद ही वो जनरेट करता है। तो ये हार्मोन जो को जो भी ग्रोथ फैक्टर रिलीज होगा वो ग्रोथ फैक्टर इसी सेल को जाके और ज़्यादा सेल डिवीजन को प्रमोट करेगा। तो ये क्या एग्जाम्पल हो जाएगा यहाँ पे, ऑटोक्राइन का एग्जाम्पल हो जाएगा। यहाँ पे आ जाएंगे पैराक्राइन पे। तो पैराक्राइन में डिफरेंस बताइए मुझे। ये आपके पास सेल है, यहाँ पे कोई भी एक सेल हार्मोन रिलीज करेगा एंड हार्मोन रिलीज होने के बाद बताइए वो कहाँ जाके काम कर रहा है, बताइए हार्मोन कहाँ जाके बाइंड हुआ फाइनली। तो इन हार्मोन्स को रिसीव करने के लिए इनके जो रिसेप्टर है वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ नेबरिंग सेल्स पे होते हैं? तो जो सेल अपना सिग्नल रिलीज कर रही है वो सिग्नल फाइनली कहाँ पे मिल रहा है, नेबरिंग सेल्स को अगर मिल रहा है। तो इस तरह की ग्लैंड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, पैराक्राइन ग्लैंड बोलते हैं। कोई एग्जाम्पल बता सकते हो? Very nice, human health and disease में पढ़ा था। फिर से हो सकता है क्लास 11th के जो बच्चे वीडियो देख रहे होंगे हैं, वो 12th में जाके ऐसा पढ़ोगे आप। Human health and disease, inflammation नहीं, बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन मैं भी मैंने पढ़ाया था। डब्ल्यूबीसी, मास्ट सेल होती है, मास्ट सेल क्या रिलीज करती है, प्रोस्टाग्लैंडिन, हिस्टामिन, हिपेरिन, सेरोटोनिन, और ये जाके कहाँ पे काम करते हैं, नेबरिंग मतलब नियर बाई सेल्स में काम करते हैं कि नहीं करते हैं, है ना। जैसे इसमें एग्जाम्पल हम लिख लेते हैं कौन सा, प्रोस्टाग्लैंडिन, प्रोस्टाग्लैंडिन एंड पी से प्रोस्टाग्लैंडिन और पी से क्या होता है, पेन। तो जहां आपको चोट लगती है तो दर्द आपकी पूरी बॉडी में होता है कि मतलब उसी सेम टिश्यू में जहां चोट लगी वहीं पे होता है, वहीं पे होता है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मान लो ये मास्ट सेल है और इस मास्ट सेल ने यहाँ पे रिलीज किया प्रोस्टाग्लैंडिन, तो प्रोस्टाग्लैंडिन नियर बाई सेल्स पे जाके काम करेगा, तो उसकी वजह से उसी सेम टिश्यू के अंदर क्या होगा, इंजरी जहाँ पे होती है उसी टिश्यू में क्या मिलेगा आपको, पेन मिलेगा नहीं मिलेगा, ये हो जाएगा प्रोस्टाग्लैंडिन। इसके अलावा मैंने आपको ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ में एक और पढ़ाया था, इनेट इम्यूनिटी। ये याद है कोई ऐसी सेल बनाई थी हमने? इंटरफेरॉन, वेरी नाइस। तो इसमें एक और एग्जाम्पल कौन सा आ जाएगा? दूसरा एग्जाम्पल आ जाएगा इंटरफेरॉन्स। एंड याद है ये जो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स थी जो रिलीज करती थी इंटरफेरॉन, जो जाके नियर बाई सेल्स में काम करती थी और नियर बाई सेल्स को जाके अलार्म, है ना, अलर्ट करती थी कि कौन आने वाला है, वायरस आने वाला है। याद आ गया? तो वो टिप बनाता था, है ना। तो ये एग्जाम्पल हो गया इसकी पैराक्राइन। एंडोक्राइन, एंडोक्राइन में ध्यान से देखिए, नहीं एंडोक्राइन में आपने आपने मतलब पढ़ा होगा कि वो डक्टलेस होता है, बट वो इसका एग्जैक्टली मतलब है भी नहीं। ये कोइंसिडेंस है कि वो डक्टलेस होता है, पर एंडोक्राइन का एग्जैक्टली मतलब वो डक्टलेस नहीं होता है। तो इसको एंडोक्राइन क्यों बोला जाता है? जैसे मान लो कि आपके पास ये टिश्यू वन है और ये आपके पास कोई टिश्यू टू है, एंड अगर टिश्यू वन जो है वो कोई रिलीज करता है अगर हार्मोन, एंड ये हार्मोन जाके किसी दूसरे टिश्यू के ऊपर जाके काम करता है, तो इसको क्या बोला जाएगा? तो उसको बोला जाएगा एंडोक्राइन। तो एंडोक्राइन का मतलब समझे हम्म? कि एक टिश्यू किसी दूसरे सेकंड अदर टिश्यू के लिए क्या रिलीज कर रहा है, सिग्नल रिलीज कर रहा है। तो एक टिश्यू डिफरेंट टिश्यू के लिए। तो इस इस तरह के ग्लैंड्स को हम लोग क्या बोलते हैं? एंडोक्राइन ग्लैंड। एंडोक्राइन ग्लैंड का ये एग्जैक्टली मतलब होता है। फॉर एग्जाम्पल पिट्यूटरी ग्लैंड है, वो रिलीज करता है ग्रोथ हार्मोन, तो ग्रोथ हार्मोन पिट्यूटरी ग्लैंड को छोड़कर बाकी पूरी बॉडी में ग्रोथ करवा रहा है ना, तो डिफरेंट टिश्यू हो गया। फॉर एग्जाम्पल हाइपोथैलेमस है, तो हाइपोथैलेमस जाके किसको रेगुलेट कर रहा है? पिट्यूटरी ग्लैंड को, तो ये क्या हो गया? डिफरेंट हो गया, है ना। जैसे थायराइड ग्लैंड हो गई, तो थायराइड ग्लैंड जो रिलीज करती है हार्मोन, वो बॉडी के बाकी अदर सेल्स के ऊपर जाके काम करता है कि नहीं करता है, है ना। तो ये चीज़ क्या हो जाएगा? दिस इज एंडोक्राइन, है ना। अच्छा, अब हम फिर से वापस पढ़ते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ ग्लैंड्स के बारे में। टाइप ऑफ ग्लैंड्स के बारे में इस बार हम लोग पढ़ते हैं बेस्ड ऑन डक्ट के बेसिस पे। तो या तो ये ग्लैंड डक्टेड होगी या फिर कैसी होगी? डक्टलेस ग्लैंड होगी। डक्टेड ग्लैंड होगा या फिर डक्टलेस होगा। तो डक्टेड ग्लैंड को आप लोग और क्या बोलते हैं? एक्सोक्राइन ग्लैंड। और डक्टेड ग्लैंड को, डक्टलेस को बोला जाएगा क्या? एंडोक्राइन ग्लैंड। हालांकि ये कोइंसिडेंस है बेटा कि जितने भी एंडोक्राइन जो ग्लैंड होती है वो कैसी होती है? डक्ट लेस होती है, ठीक है। चलो अब एक्सोक्राइन ग्लैंड के कोई एग्जांपल जानते हो?
जिनकी डक्ट होती है। आपको रोना आता है तो टीयर आपके कहाँ पे जाता है, ब्लड में जाता है कि आंखों से बाहर आता है? हैं? तो यहाँ पे टीयर ग्लैंड यहाँ पे प्रेजेंट होती है, हैं? जहाँ थ्रेडिंग करवाते हैं तो वहाँ पे क्या प्रेजेंट होती है, टीयर ग्लैंड होती है। और फिर यहाँ से ये डक्ट होते हुए ये यहाँ पे जहाँ काजल लगाते हैं तो ये आपको डक्ट दिखाई दे रही है, और फिर ये डक्ट जो है यहाँ पे आके ओपन होती है, है ना। तो ये क्या है, डक्टेड है ना, सलाइवरी टीयर ग्लैंड। अच्छा, सलाइवा यहाँ पे पैरोटिड ग्लैंड होता है, सलाइवरी ग्लैंड होता है। तो सलाइवा जब सिक्रीट होता है तो सीधा कहाँ पे आता है, माउथ में आता है कि ब्लड में जाता है? माउथ में आता है ना, तो इसका मतलब वो भी क्या हो गया, डक्टेड ग्लैंड हो गई, है ना। मेमोरी ग्लैंड क्या होगी, डक्टेड ग्लैंड होगी, है ना, क्योंकि उनकी डक्ट होती है जिसको नाम शायद आपने लैक्टिफेरस डक्ट दिया होगा, है ना। या फिर सेबेशियस ग्लैंड हो गई, स्वेट ग्लैंड हो गई, है ना। तो स्वेट हो गया या सीबम हो गया, मतलब ऑयल जो ग्लैंड होती है, तो पसीना जो है वो बॉडी से बाहर ही आता है कि ब्लड में जाता है, तो वो ग्लैंड कैसी हो गई, डक्टेड। और बताइए कोई डक्टेड ग्लैंड के एग्जाम्पल। तो एक तो हो जाएगा यहाँ पे टीयर ग्लैंड, फिर हो जाएगा सलाइवरी ग्लैंड और मेमोरी ग्लैंड, फिर आ जाएगा सीबेशियस, सीबेशियस बोल दो, एंड स्वेट ग्लैंड। और बताइए बेटा लीवर, एंड एक और एग्जाम्पल आ जाएगा कौन सा, पेनक्रियास। और हमारी बॉडी की सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी है? लीवर क्या होता है, सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होता है। और सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी होती है, पेनक्रियास, ठीक है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, एक्सोक्राइन ग्लैंड हो जाएंगे। अब पढ़ते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड। तो यही तो हमारे पूरे चैप्टर की समरी है, अब मैं जो लिखने वाली हूँ, है ना, और यही हमें पूरे चैप्टर में पढ़ना है। तो सबसे पहले आपकी बॉडी के सभी ग्लैंड्स को रेगुलेट कौन करता है, कौन रेगुलेट करता है, पिट्यूटरी ग्लैंड रेगुलेट करता है। सो that's why हम पिट्यूटरी ग्लैंड को क्या बोलते हैं, मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। पर बाद में जाके पता चला कि पिट्यूटरी ग्लैंड को भी रेगुलेट करता है कौन, क्योंकि अभी मैंने बोला था कि जो ग्लैंड्स होती है वो भी अल्टीमेटली कौन कंट्रोल करता है, ब्रेन। एंड ब्रेन का कौन सा part, hypothalamus. So that's why hypothalamus को हम क्या बोलते हैं, master of master gland, hypothalamus, ठीक है। हाइपोथैलेमस ब्रेन का पार्ट है। और इसी हाइपोथैलेमस के साथ में हमारी लगी होती है क्लॉक, बायोलॉजिकल क्लॉक, जिसको बोलते हैं पीनियल ग्लैंड। जैसे आप रोज़ अगर डेली रात को ग्यारह बारह बजे अगर सोते हो तो जैसे ही बारह बजने लगते हैं या ग्यारह बजने लगेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली नींद आना, आना शुरू होती है। तो वो कौन है, पीनियल ग्लैंड हो गई। या मॉर्निंग में अगर आप जैसे पहले स्कूल जाते थे ठीक है, या आप जाते हो तो स्कूल जब जाते थे तो आपको याद है कि सुबह मॉर्निंग में अगर आपको छः बजे उठना होता था, है, तो डेली आपकी छः बजे ऑटोमेटिकली आँख खुल जाती थी। और संडे आप प्रॉमिस, संडे ऐसा सोचते थे कि मैं अब आज बढ़िया मज़े से सोऊंगा, पर क्या होता है, पर जैसे ही सुबह छः बजेंगे अपने आप आँख खुल जाएगी। तो रीज़न क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर, ब्रेन के अंदर एक्चुअल में एक घड़ी लगी हुई है जिसको हम बोलते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं pineal gland. And by the way बेटा, पीनियल ग्लैंड हम एक तरह से बोल सकते हैं कि सभी ग्लैंड में ये सबसे पहली वेस्टिजियल ग्लैंड है। वेस्टिजियल मतलब पीनियल ग्लैंड अगर काम ना करे तो क्या आप मर जाओगे? अच्छा कोई बात नहीं, आप रात को पढ़ाई करते हो, कुछ लोग होते होंगे जो रात को दो तीन बजे तक सोते हैं और उस केस में पीनियल ग्लैंड कहीं नहीं काम करती है, पर उस केस में क्या आपका सर्वाइवल या आपकी लाइफ पे थ्रेट आ जाता है क्या? नहीं ना। तो पीनियल ग्लैंड को हम बोलते हैं कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा, हम बोल सकते हैं कि सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। तो इसको कुछ लोग जो है इसको वेस्टिजियल ग्लैंड की तरह कंसिडर करते हैं। फिर और नीचे आते हैं तो इसमें आता है कौन सा, थायराइड ग्लैंड। फिर हम पढ़ेंगे parathyroid gland. And parathyroid gland का काम क्या होता है, ये बेटा कैल्शियम के लेवल को रेज करने में हेल्प करता है एंड बहुत ज़रूरी भी है। ब्लड में कैल्शियम लेवल को बढ़ाने का काम करता है कौन, पैराथायराइड ग्लैंड। कॉमन सेंस की बात है कि आगे जाके हम पढ़ेंगे मसल्स कॉन्ट्रेक्शन के बारे में, है ना। तो मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन के लिए कैल्शियम बहुत बहुत ज़रूरी होता है। एंड सोचिए हार्ट एक मसल्स है, डायफ्राम एक मसल्स है, और उस मसल्स को अगर कॉन्ट्रेक्शन के लिए कैल्शियम नहीं मिला तो, तो आप समझ सकते हैं आगे क्या होने वाला है। तो इसलिए ब्लड में कैल्शियम होना ज़रूरी है, ब्लड में कैल्शियम होना ज़रूरी है। तो इसी कैल्शियम लेवल को मेंटेन रखने में या बढ़ाने में कौन हेल्प करेगा, पैराथायराइड ग्लैंड काम करेगी। फिर उसके बाद और हम पढ़ते हैं थाइमस ग्लैंड, जो आपका हार्ट होता है, हार्ट के डोर्सल साइड पे होता है। नहीं तो आपने 12th class में पढ़ा भी होगा। तो थाइमस ग्लैंड का काम क्या होता है, प्राइमरी इम्यून ऑर्गन। कोई बात नहीं, पढ़ाऊंगी मैं वापस। तो थाइमस हो गया, फिर थाइमस के और नीचे आ जाओ तो, और हार्ट भी एक ग्लैंड होती है बेटा, don't worry, ये मैं चीज़ें, कुछ चीज़ें मैं आपको एक्सक्रीटिव सिस्टम में वापस रिपीट करूँगी, है ना। हार्ट हो गया, फिर हार्ट के बाद और क्या आ जाएगा इसमें, और नीचे चलते जीआईटी, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक। आप खाना खाते हो तो जब खाना स्टमक में जाएगा तो स्टमक को कैसे पता चलेगा बेटा कि मुझे एचसीएल और पेप्सिन का सिक्रीशन करना है, Hormones. अच्छा, जब स्टमक में डाइजेशन पूरा जब कंप्लीट हो जाता है एंड फूड जब आगे कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाता है ड्यूडिनम के अंदर, तो फिर स्टमक के अंदर क्या एचसीएल और डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेट होनी चाहिए क्या? नहीं ना। तो कोई तो होना चाहिए जो स्टमक को बंद करेगा, कौन? Hormones. अच्छा, अब फूड कहाँ पे ट्रांसफर हो गया? ड्यूडिनम के अंदर, तो कोई तो होगा जो ड्यूडिनम को क्या करेगा, सिग्नल देगा कि नाउ अब तुम्हें क्या करना चाहिए, डाइजेस्टिव एंजाइम सेक्रेट करने चाहिए। और ड्यूडेनम के अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम का सोर्स कौन? पेनक्रियास। लीवर से आता है क्या? बाइल जूस। तो ये सब, ये सब अंडर कंट्रोल्ड होता है क्या? Hormones. तो इसलिए हम पढ़ेंगे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, जीआईटी, है ना। और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के बाद हम आ जाते हैं कहाँ पे, फिर वापस आ जाते हैं यहाँ पे पेनक्रियाज के बारे में। अब आप सोचोगे मैडम पेनक्रियाज यहाँ पे भी लिखा है, यहाँ पे भी लिखा है, तो सही बात है, पेनक्रियाज का दोनों काम होता है। यहाँ पे जो पेनक्रियाज होती है बेटा वो डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेट कर रहा है, जो पेनक्रियाटिक डक्ट के थ्रू होते हुए ड्यूडेनम के अंदर जाता है। शायद आपने टेंथ क्लास में कभी सुना होगा। पर यहाँ पे ये कौन के पेनक्रियाज, अगर वो रिलीज कर रहा है इंसुलिन या फिर रिलीज कर रहा है ग्लूकोगॉन, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आगे जाके इसको बोलेंगे मिक्स्ड ग्लैंड। मिक्स्ड क्यों? बिकॉज ये एक्सो और एंडो दोनों का रोल प्ले कर रहा है। पर अगर एग्जाम में ऑप्शन आ जाए, एक ऑप्शन आया आपको exocrine, endocrine, paracrine, autocrine, question mark, ठीक है, रुके, बाद में बताऊंगी इसका मतलब, ठीक है। तो आगे जाके इसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं, मिक्स्ड ग्लैंड बोलने वाले हैं। अच्छा, पेनक्रियाज के बाद नेक्स्ट आ जाता है किडनी। यस बेटा, किडनी भी हार्मोन रिलीज करता है। And by the way kidney दो हार्मोन रिलीज करता है। जैसे आप पैसे गिनने वाली मशीन होती है, हैं, बिल्कुल ऐसे किडनी में आप समझो कि आरबीसी काउंटिंग की मशीन लगी हुई है जो आरबीसी को काउंट करती है। और जब कभी भी ब्लड के अंदर आरबीसी का काउंट कम हो जाता है तो उस कंडीशन में किडनी एक्टिवेट हो जाएगा और फिर उस केस में वो रिलीज करता है इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन, इरिथ्रोपोइटिन जो इरिथ्रोपोइसिस को प्रमोट करता है। एंड इरिथ्रोपोइसिस का मतलब फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी, है ना। तो एक तो ये, क्या इस तरह से मैं बोल सकती हूँ कि kidney anti anaemic hormone release करता है, एंटी एनीमिक हार्मोन रिलीज करता है, ठीक है, पहला। दूसरा, जब आपकी बीपी कम हो जाती है तो उस केस में भी क्या होता है, किडनी एक्टिवेट हो जाता है और फिर वो रिलीज करता है रेनिन हार्मोन, पढ़ेंगे हम लोग, है ना। और किडनी के बाद नेक्स्ट आ जाता है, किडनी के ऊपर कौन सी ग्लैंड होती है, ठीक है, तो ये भी हार्मोन रिलीज करता है। एंड लास्ट हम पढ़ते हैं इसमें कौन, गोनेड्स के बारे में, जो तो आप लोग क्लास ट्वेल्थ के अंदर ह्यूमन रिप्रोडक्शन में पढ़ते ही हो, है ना। तो ये अभी तक हमने क्या टॉपिक कंप्लीट किया है, coordination, hormones and types of glands. इसके बाद हम अब शुरू करेंगे यहाँ से, कहाँ से, हाइपोथैलेमस से, ठीक है।